तो हेलो दोस्तों, sd Electronics में फिर एक बार नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो का टॉपिक है कि एक bridge rectifier को हम कैसे मेकिंग किया जा सकता है और इसको मेकिंग करने के लिए क्या क्या चाहिए हमको कंपोनेंट, सब इस वीडियो में मैं बताऊंगा। आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए, कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा। अगर स्किप किया तो हो सकता है बहुत सी ज़रूरी जानकारी आपको मिस हो जाए, तो प्लीज़ स्किप मत कीजिए, पूरा एंड तक देख लीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड पास में बेल आइकन को ऑल में प्रेस कीजिए, क्योंकि जब भी मैं एक दमदार नए टेक रिलेटेड वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और मेरे चैनल में बहुत से नए नए वीडियो आया है, वो भी आप देख लीजिए। अगर उसको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और ये वीडियो भी देखते रहिए। इस वीडियो को अगर पूरा वॉच कीजिए, अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ बहुत बहुत शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर बहुत सी नए नए जानकारी आपको दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों bridge rectifier बनाने के लिए हमको पहले जानना पड़ेगा आखिर ये होता क्या है, आखिर इसको यूज़ किया क्यों जाता है, आखिर इसमें है क्या। दोस्तों कोई हैरानी की बात नहीं, इसमें सिर्फ फोर diode लगा होता है, सिर्फ फोर diode. अब जो भी कंपोनेंट यूज़ करेंगे उसमें आखिर इसका फॉर्मेट फोर diode की तरह ही होता है। अगर आप एस एम डी कंपोनेंट देखेंगे उसमें शायद डायरेक्ट कर दिया होगा दो दो पिन लेकर, और आप अगर आप खुद बनाना चाहते हैं तो इस diode से बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा। तो इसको बनाने के लिए हमको ज़रूरत पड़ता है फोर diode एंड वन capacitor के लिए। हमको इसको बनाने से पहले हमको जानना पड़ेगा कि diode होता क्या है। ये diode जो होता है ये हमारा एसी को डीसी में, प्योर डीसी में कन्वर्ट करता है। एसी का जो हमारा वेव होता है वो उसका दिक वो चेंज करता रहता है, कभी ऊपर कभी नीचे, ये होता रहता है। लेकिन प्योर डीसी में ये कभी नहीं होता, ये सीधा स्ट्रेट लाइन में चलता है। तो इसलिए इसको बनाना ज़रूरी होगा। अगर अगर आप कोई ट्रांसफार्मर से डीसी आउटपुट लाइन रहे ले ले रहे तो बेहतर होगा आप bridge rectifier बनाकर उसको लाइन लीजिए। तो चलिए जो मैं बता रहा था ये diode है तो ये प्योर डीसी में कन्वर्ट करता है एसी से डीसी। एसी का मतलब वो जो हमारे घर में जो टू ट्वेंटी वोल्ट आता है उसमें अलग से rectifier बनाकर यूज़ किया जाता है, वो ये diode नहीं होता, वो अलग diode होता है। और ये diode को यूज़ भी किया जा सकता है क्योंकि ये हज़ार वोल्ट तक ये ले सकता है, इसका कैपेसिटी होता है हज़ार वोल्ट तक।
यूज़ किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, जो मैं बता रहा था। तो, तो देखिए मैंने यहाँ पर चार diode लिया है, यहाँ से मैं एक आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने लिया है चौवन ज़ीरो एट का diode लिया है, तो सॉरी ये diode मैंने लिया है। यहाँ पर चारों ये diode इस नंबर के diode मैंने लिया है। आप ये bridge rectifier बनाने के लिए ट्रांसफार्मर की मुताबिक आप one N four zero zero seven, one N five three nine nine, one N five four zero eight, ये तीनों diode को ज़्यादा यूज़ किया जाता है, तो आप इसको यूज़ करना होगा अगर आप बनाना चाहते हैं तो। देखिए ये फोर ज़ीरो ज़ीरो सेवन का जो है ये वन एम्पेयर के लिए बेसिकली यूज़ करता है, और ये फाइव थ्री नाइन नाइन को वन पॉइंट फाइव एम्पेयर के लिए, और ये फाइव फोर ज़ीरो एट को थ्री एम्पेयर या टू एम्पेयर जो भी यूज़ करते हैं कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ये हमारा जो एसी होता है उसको डीसी में, प्योर डीसी में कन्वर्ट करता है। या आप जो भी वोल्टेज दीजिए, ट्रांसफार्मर से भी दीजिए या डायरेक्ट एसी से, डायरेक्ट एसी से मत करना क्योंकि वो बहुत रिस्क हो जाएगा। अच्छी जानकारी लेकर तभी उसको यूज़ कीजिएगा। अच्छी जानकारी देने के लिए तो मैं हूँ ही आपके लिए। तो इस diode के ऊपर मैं एक बार डिटेल में वीडियो बना दूंगा, आपको आई बटन पर लिंक मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा उसको ज़रूर। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे तो उस वीडियो को देख कर इस वीडियो में आना, तो आपको समझ में आ जाएगा। ये जो हमारा diode होता है इसका डायग्राम यानी कि इसका सॉरी इसका सिंबल होता है ऐसा। इसका दो प्रांत होता है, एक हमारा एनोड है, एक हमारा कैथोड है। यानी कि एनोड के तरफ है जो वो हमारा प्लस या पॉजिटिव, और जो हमारा कैथोड होता है वो नेगेटिव या माइनस, जो आप बताएंगे वो भी होगा आपके मुताबिक। ये diode का हमारा जो काम होता है, अगर इस तरफ से कोई वोल्टेज गया इसके अंदर तो इस तरफ से इसको पास करेगा ये, लेकिन अगर इस तरफ से कोई वोल्टेज यहाँ पर आया तो इसको ये रोक देगा। यहाँ पर नॉट गेट लगा होता है, यहाँ पर इसको इसको रोक देगा। इसका मेन यही मेन काम होता है हमारा एसी से डीसी कन्वर्ट करने के लिए, यही मेन काम होता है diode का। और diode का तो ये काम ही होता है एसी को डीसी में कन्वर्ट करना। अगर इधर से कोई वोल्टेज आया तो इसको ये आराम से कन्वर्ट कर देगा, अगर इधर से कोई वोल्टेज आया वो इसको रोक देगा। इस सिंबल को आप याद रखिएगा, ये बहुत काम आएगा आपके लिए। तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि ये diode का वीडियो नहीं है, bridge rectifier का वीडियो है। diode के वीडियो में मैं आपको डिटेल में सब बातें बताऊंगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा। देखने के बाद इस वीडियो को आपको समझने में आसान होगी। इस bridge rectifier को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार diode लिया है, चार नौ जीरो आठ का।
ये चार diode मैंने यूज़ करूँगा bridge rectifier को बनाने के लिए। और यहाँ पर एक capacitor लिया है, मैं इसका यूज़ करूँगा। यहाँ देखिए मैंने लिया है तीन हज़ार तीन सौ माइक्रोफैराड। यहाँ पर uf लिखा होता है, इसका मतलब माइक्रोफैराड होता है। और देखिए पच्चीस वोल्ट का लिया है। अगर आप capacitor के बारे में गहर से जानकारी जानना चाहते हैं तो मैं उसके ऊपर भी एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा। आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वो देख लीजिएगा। मैं इस वीडियो में capacitor के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा, शॉर्ट में बता रहा हूँ। ये जो हमारा वोल्ट होता है capacitor का, ये कैपेसिटी होता है वोल्ट, मतलब इसके अंदर से कितना वोल्ट गुजर सकता है। इसके अंदर से 25 वोल्ट भी गुजर सकता है, लेकिन उससे ऊपर नहीं। अगर उससे ऊपर ये वोल्ट यानी कि इस 25 वोल्ट के ऊपर से ये इसमें से वोल्ट गुजरा तो ये फट जाएगा, नष्ट हो जाएगा इसको। इसके लिए इसका वोल्टेज कैपेसिटी 25 वोल्ट होता है। और ये जो यू, uf यानी कि माइक्रोफैराड जो होता है हमारा, किसी भी capacitor में MFD भी लिखा होता है, वो एक ही बात होता है, uf और MFD. तो ये हो जो होता है ये हमारा इसमें कितना चार्ज लेगा, यानी कि कितने देर इसको, कितने देर ये बैकअप देगा। आप अगर मोबाइल खरीदते हो तो उसमें देखते हैं ना आप कि इसका कितने एम एच का ये बैटरी है, यानी कि आप देखते हैं कि ये कितना देर बैकअप देगा, वही काम होगा इसका है। तो मैंने बता दिया। अब आप अगर इसको डिटेल में जानना चाहते हो तो वीडियो तो देखना पड़ेगा आपको, उसको मैं डिटेल में वीडियो बना दूंगा। अब शॉर्ट में मैं आपको बता दिया। तो इसको बनाने के लिए हमको दो diode पहले लेना होगा और दो diode से ध्यान से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक सिल्वर कलर लगा हुआ है। ये सिल्वर कलर जो होता है ये हमारा कैथोड होता है और इधर काला जो है ये हमारा एनोड होता है। यानी कि मैंने बताया था यह प्लस या माइनस होता है। इस तरफ से अगर हमारा वोल्टेज दिया तो इधर को ये पास करेगा, लेकिन इस तरफ से दिया तो इस पर नहीं पास करेगा। तो हमको दो diode को लेना होगा। लेने के बाद जो इसका कैथोड और इसका कैथोड को एक कर देना होगा, हमको दोनों के एक करना होगा। और एक दो diode लेकर उस diode का जो एनोड होता है उन दोनों एनोड को एक कर देना होगा। देखिए इस तरफ हमारा कैथोड है, इस तरफ हमारा कैथोड है, इस तरफ भी कैथोड है, इन दोनों एनोड को हम एक कर देंगे। तो चलिए मैं इसको जोड़कर आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने बताया था कि कैथोड और कैथोड को एक कर देना होगा, तो मैं यहाँ पर एक कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों फाइनली मैं इसको पूरा सोल्डरिंग करके लाया हूँ, आपको एक एक करके मैं समझा देता हूँ। इससे पहले आप इसका डायग्राम देख लीजिए, आपको समझ आ जाएगा। देखिए ये है जो हमारा ट्रांसफार्मर है, ये प्राइमरी लीड है और सेकेंडरी लीड है। इनका जो दो आउटपुट निकलता है उससे हमारे ये diode कनेक्ट होगा। यानी कि मैंने आपको दिखाया था एनोड और कैथोड को एक साथ करना पड़ेगा, वो हमारा प्लस और माइनस होता है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दो कैथोड और यहाँ पर दो एनोड को कनेक्ट किया, यानी कि ये कैथोड हो जाएगा हमारा एनोड, यानी कि प्लस हो जाएगा, आप यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ये ये उल्टा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर bridge rectifier में ऐसा ही होता है, उल्टा हो जाता है। मैंने आपको बताया था कि इस तरफ से अगर हमारा कोई वोल्टेज जाएगा तो ये पास कर देगा, लेकिन इस तरफ से कोई आएगा तो इसको रोक देगा। ये यही काम हैगा bridge rectifier में, वोल्टेज को एक साइड से रोकना होगा। तो और बाकी जो लीड बचा था उसको भी मैंने सोल्डरिंग करके कर दिया है। अब देखिए इसमें आप समझ लीजिए, ये है हमारा जो दो कैथोड को एक साथ किया था, वो कैथोड को एक साथ करने के बाद वो हमारा प्लस होता जाता है, प्लस हो जाता है, और जो एनोड को एक साथ कर रहे हैं उसको मिलाकर हमारा माइनस खड़ा होता है। और बाकी जो लीड हमने कनेक्ट किया था ये हमारा इनपुट के लिए, बेहतर होगा आप समझे ये इनपुट के लिए और ये आउटपुट के लिए। देख रहे हैं यहाँ पर प्लस और माइनस मैंने मार्क किया है, ये आउटपुट का है और इधर हमारा इनपुट देगा, ट्रांसफार्मर से जो इनपुट होगा। यहाँ पर सीधा उल्टा कुछ नहीं होता, आप घुमा कर भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक पॉइंट इस तरफ एक पॉइंट उस तरफ से हम इसको कनेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों ऐसे हम इसको कनेक्ट कर दिया है और अब इसको एक capacitor कनेक्ट करना बाकी रह गया जो इसको फिल्टरिंग के लिए लगता है। देखिए मैंने दिखाया था, ये capacitor मैंने लिया है, इसको हम इसको एनोड और कैथोड को देख के इसको लगाएंगे, यानी कि bridge rectifier में ये बदल जाता है। मैंने आपको बताया था कि एनोड होता है इस तरफ और कैथोड होता है इस तरफ, यानी कि एनोड से कोई करंट जाए तो कैथोड से निकलेगा, लेकिन कैथोड से कोई करंट आया तो एनोड में नहीं आएगा। लेकिन ऐसा नहीं होगा, bridge rectifier ये उल्टा हो जाता है। यानी कि देखिए यहाँ है हमारा दो कैथोड है, इन दो कैथोड को मैंने एक साथ किया था और यहाँ पर दो एनोड है, इन दोनों एनोड को एक साथ किया है, यानी कि ये प्लस था और ये माइनस था। लेकिन bridge rectifier होने के बाद ये हमारा माइनस जो है ये प्लस हो जाता है और ये हमारा प्लस माइनस हो जाता है। ऐसे ही काम करता है ये, क्योंकि हम यहाँ पर एक उल्टा और एक सीधे की तरफ से यहाँ पर वोल्टेज दे रहे, उसके हिसाब से यहाँ पर ऐसे ही करंट आएगा। तो देखिए हमको capacitor को कनेक्ट करना पड़ेगा प्लस और माइनस को देख के। यहाँ पर कोई गलती मत कीजिएगा, लेकिन प्रॉब्लम हो जाएगा अगर गलती किया तो। देखिए ये हमारा capacitor है, इस capacitor में इस, इस तरफ जो हमारा मार्क किया होता है ये हमारा माइनस पॉइंट होता है और दूसरी तरफ ये प्लस होता है। अब जब न्यू capacitor खरीदेंगे वहाँ पर एक पॉइंट छोटा और एक पॉइंट बड़ा देता होगा, आप उससे भी समझ जाए होंगे कि कौन सा प्लस है और कौन सा माइनस है। अब उसके हिसाब से इसको हमको कनेक्ट करना होगा। देखिए ये हमारा पॉजिटिव है और ये हमारा नेगेटिव है, यानी कि पॉजिटिव हमारा ये है, इसको हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे और दूसरे को हम इसकी तरफ, यानी ये हमारा माइनस है, इसको हम इस तरफ कनेक्ट कर लेंगे। सो ऐसे इसको सोल्डरिंग कर लेंगे। करने के बाद ये हमारा bridge rectifier बन जाएगा। आप चाहे तो आप कोई भी ट्रांसफार्मर से इसको लाइन दे सकते हैं, लेकिन उसको आपको ख्याल ध्यान रखना पड़ेगा कि उस ट्रांसफार्मर से कितना वोल्टेज आउटपुट हो रहा है उसके हिसाब से इसको हमको काउंट करना पड़ेगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा वोल्टेज हो जाएगा। अगर आप कोई चार्जर बनाएंगे या कोई एम्पलीफायर बनाएंगे तो उसका आईसी या चार्जर का बैटरी जो हो वो ख़राब हो जाएगा। आपको इसको ध्यान में रखना होगा। तो ऐसे इसको bridge rectifier बनाने का तरीका ऐसा ही होता है। मैं एक बार आपको इस डायग्राम में भी समझा देता हूँ। यहाँ जो हमारा प्लस और माइनस निकला था आउटपुट, यहाँ पर ही हमारा जो capacitor होगा, यहाँ पर मैं मार्क करता हूँ। ये हमारा capacitor है, ये हमारा नेगेटिव है, ये हमारा पॉजिटिव है। इस पॉजिटिव को हम यहाँ पर आकर यहाँ कनेक्ट कर देंगे और नेगेटिव को सीधा लाकर इस नीचे के पॉइंट पे कनेक्ट कर देंगे। ऐसे ही होता है। इसमें भी मैंने ऐसे ही कनेक्ट किया है। अभी मैंने सोल्डरिंग नहीं किया है तो मैं कर लूँगा बाद में। आपको मैंने डायग्राम में समझा दिया है, आप सब समझ भी गए होंगे। ऐसे ही इसको, इस सर्किट को मेकिंग किया जाता है, यानी कि bridge rectifier ऐसे ही काम करता है। तो दोस्तों उम्मीद है आप सब समझ गए होंगे कैसे bridge rectifier बनाना होता है। ये पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर वीडियो की कोई भी पार्ट अगर आपको समझने में परेशानी हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर से एक दमदार वीडियो लेके हाजिर होऊंगा। मैं आपके साथ रवि।